Hi friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही easy recipe desert की। ये बहुत ही ऑर्गेनिक रेसिपी है, इसे हम नारियल से बनाने वाले हैं और इसे आप काफ़ी हेल्दी तरीके से बना सकते हैं ताकि अगर आपको डेजर्ट खाने का मन हो तो आप एक हेल्दी ऑल्टरनेटिव चुन सकेंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं नारियल के लड्डू। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है नारियल को हम श्रेड कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक पूरा नारियल लिया है जिसे हम ऐसे श्रेड कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो नारियल की श्रेड्स जो है वो मार्केट में अवेलेबल होते हैं, आप वहाँ से डायरेक्टली श्रेड्स भी ख़रीद सकते हैं। ऐसे नारियल को श्रेड करने में एक फ़ायदा ये होता है कि जो नारियल का ऑयल है वो उसमें बचा हुआ रहता है। तो ये एक मशीन होती है जिससे हम नारियल को श्रेड करते हैं। इसके बाद जो श्रेड्स हैं, अगर आपने ख़रीदा है तो उसे भी एक बर्तन में डाल के उसमें हम गुड़ को ऐड कर लेंगे और गुड़ को, सिंपल गुड़ को आपको पीस के इसमें ऐड कर लेना है। अगर आप गुड़ नहीं ऐड कर रहे हैं, चीनी ऐड कर रहे हैं तो आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं, बट हमने यहाँ पे गुड़ से बनाया है तो इसलिए हमने गुड़ ऐड किया है। अगर आप एक पूरा नारियल ले रहे हो, एक कटोरी नारियल, तो हमें वन फोर्थ कटोरी गुड़ यूज़ करना है और सेम चीनी। उसके बाद जब अच्छे से गुड़ को हम मिक्स कर देंगे तो इसे आप दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे फ्लेम पे रखेंगे और लो फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये स्टिकी ना हो जाए, क्योंकि गुड़ जो है वो गलेगा और एकदम अच्छी सी स्टिकीनेस आएगी इसमें। थोड़ा सा मैंने इसमें दूध पाउडर जो होता है, मिल्क पाउडर, वो ऐड किया है। इससे जो है बहुत अच्छी सी टेस्ट आती है और जो स्टिकीनेस है वो बढ़ जाती है, जिससे लड्डू जो है वो काफ़ी दिन तक आपका जो है स्टिक रहता है। क्योंकि अगर आप ये नहीं ऐड करेंगे तो कुछ दिनों बाद लड्डू जो है टूटने लगेंगे। ये लड्डू काफ़ी टाइम तक आप स्टोर कर सकते हैं, तो ये टूटे ना, इसलिए हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करते हैं। अब हम इसे पकाते रहेंगे लो फ्लेम पे जब तक ये स्टिकी ना हो। उसके बाद जो है आपको हाथों में अच्छे से पानी लगाना है और जब ये थोड़ा सा गर्म रहे तभी हमें इसे लड्डू के फॉर्म में मैश करना है। ये हाथों में चिपक सकता है क्योंकि ये स्टिकी होता है, तो अच्छे से हाथों में पहले आप पानी लगाइए, उसके बाद जो है ये लड्डू बनाना स्टार्ट करें जब ये हल्का सा गर्म हो तभी। और ये जो लड्डू बनाना है, आप जब ये गैस पे रखें तो इसे हल्का हल्का प्रेस करके देखते रहें कि ये लड्डू फॉर्म होने लगे हैं या नहीं। तो आई होप आपको रेसिपी अच्छी लगी हो एंड आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए and share it with your friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।